Hello everyone, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, हिंदी लैंग्वेज की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी लैंग्वेज का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सेलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष B.Ed entrance exam, D.El.Ed entrance exam में पूछे जाते हैं। तो पूरी क्लास ध्यान से देखना। 50 में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में अपना रियल स्कोर ज़रूर बताना। और भी क्लासेस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। आज मॉर्निंग में अपडेट आ गई थी, इस वजह से क्लासेस आपकी नहीं हो पाई हैं, तो आज मैं हिंदी की केवल क्लास ले रहा हूँ आपकी, ठीक है। चलिए, तो इस बार बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको B.Ed में प्रवेश लेना है तो अभी कभी Education With Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी अपडेट आती रहें वो अपडेट आपको मिलती रहे एंड जो क्लासेस होती हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहे। चलिए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे कि अग्नि शब्द का तद्भव क्या होगा। बिल्कुल फ्री का नंबर है, बताइए अग्नि शब्द का तद्भव रूप क्या होगा। तत्सम तद्भव से एक प्रश्न फिक्स है आपके एग्जाम में, एक तत्सम से एक तद्भव से फिक्स है एग्जाम में आना। तो जितना भी सिलेबस है डियर उसको आपको पढ़ना है, अच्छे से पहले पढ़ना है, ठीक है। और बहुत ही जल्द मैंने आपको बताया भी था कि मार्च से आपकी जो है टॉपिक वैसी क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी। समय आपके पास पर्याप्त है, पूरा मार्च है, पूरा अप्रैल है, मई में एग्ज़ाम लास्ट में या तो होगा या तो जून के फर्स्ट वीक में होगा, ठीक है ना, क्योंकि डेट फॉर्म की बढ़ना तय है। शासन को जो है प्रस्ताव भेजा गया है, जैसे ही शासन से जो है पास हो जाता है कल आपको मॉर्निंग में पता चल जाएगा। तो एक महीने सीधे सीधे फॉर्म की डेट बढ़ाई जाएगी, तो एक महीने एग्जाम डेट भी जो है बढ़ाई जाएगी। ओके, तो अग्नि शब्द का जो तद्भव शब्द होता है वो होता है क्या? आग होता है। बहुत अच्छे, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, मछली के समान आंखों वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। मछली के समान आंखों वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? बताएंगे सब लोग। मछली के समान आंखों वाली वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? मीनाक्षी हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अनुप्रास है, अनुप्रास है यहाँ पे अर्थालंकार है या शब्दालंकार है या जो है उभयालंकार या उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, पढ़े होंगे आप लोग अलंकार तो आप इस प्रश्न का जवाब दे देंगे, बताएंगे सब लोग भाई। और B.Ed D.El.Ed teaching exam से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, मैं सभी का रिप्लाई देता हूं। आप या तो मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो करें, मैसेज करें, या तो व्हाट्सएप पे या तो Instagram पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, आप मुझसे बातचीत भी कर सकते हो। तो बताइए इसमें भाई अनुप्रास क्या है, अनुप्रास। और सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, और चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हमारे चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी B.Ed entrance exam की अपडेट आएगी, D.El.Ed entrance exam की अपडेट आएगी, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी, ठीक है ना। चलिए बताएंगे सब लोग।
तो यहाँ पे देखिए जो अनुप्रास हो जाएगा ये आपका हो जाएगा शब्दालंकार। क्या हो जाएगा? शब्दालंकार हो जाएगा, ठीक है। अलंकार के तीन भेद होते हैं आपका, एक शब्दालंकार हो गया, एक अर्थालंकार हो गया, एक उभयालंकार हो गया, ठीक है। अब शब्दालंकार में कौन कौन से आते हैं, जैसे आपका अनुप्रास हो गया, इनको नोट कर लीजिए, अनुप्रास हो गया आपका, ठीक है, और आपका यमक हो गया, ये सब आपके शब्दालंकार में आते हैं। यमक हो गया, श्लेष हो गया आपका, ये ज़्यादातर पूछे जाते हैं एग्जाम में, श्लेष हो गया, उसके बाद वक्रोक्ति हो गया, वीप्सा हो गया, पुनरुक्ति हो गया, इनको आप नोट कर लीजिए, ये तीनों खासकर याद होने चाहिए, ये शब्दालंकार में आते हैं, ठीक है। और अर्थालंकार में कौन-कौन से आते हैं? अर्थालंकार में आपका जो आता है वो आता है उपमा, उपमा आता है, रूपक आता है, उत्प्रेक्षा आता है, राइटिंग पे मत जाना, कंटेंट पे जाना, मानवीकरण आता है, मानवीकरण आता है, ये आपके जो है सब अर्थालंकार में आते हैं, ठीक है। संदेह आता है, जो इम्पॉर्टेंट है वही मैं आपको लिखा रहा हूँ। चलिए, विरोधाभाव भी आता है, ठीक है, इसको आप नोट कर लेना। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है और यहाँ पे देखिएगा, प्रत्येक शब्द का संधि विच्छेद चुनना है आपको, प्रत्येक का बताइए प्रत्येक का संधि विच्छेद क्या होगा। संधि से प्रश्न आना ही आना है, तो बताइए भाई सभी लोग, प्रत्येक का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? प्रत्येक का प्रतिधन एक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रतिधन एक हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा सी वाला सही हो जाएगा, सी वाला, ठीक है। चलिए अब आप लोगों से प्रश्न है कि इसमें बताना है आप लोगों को कि इसमें संधि कौन सी है प्रत्येक में, संधि बताइए सब लोग भाई। देखिए अंतःस्थ व्यंजन आपका या, वा, रा, ला होते हैं। अब इसमें क्या होता है, अगर कट्टा हुआ अक्षर दिख जाए आपको तो वहाँ पे यण संधि हो जाएगा, ठीक है, चाहे या में, चाहे वा में, चाहे रा में, चाहे ला में, ठीक है। तो यहाँ पे प्रतिधन एक होगा, प्रत्येक में देखिए या में आधा ता है लगा हुआ है ना, तो इसमें आपका जो है यण संधि हो जाएगा। कुछ सोचना समझना नहीं है, तुरंत आपको यण संधि टिक करना है। अगला प्रश्न, सूर्योदय में संधि बताइए, सूर्योदय में बताइए, सूर्योदय सबसे पहले इसका जो है संधि विच्छेद आप लोग करेंगे। पचपन का जवाब दीजिए, इसका संधि विच्छेद होगा सूर्य धन उदय। क्या होगा? सूर्य धन उदय, ठीक है। अब बताइए आप लोग इसमें संधि कौन सी हो जाएगी, इतना मैंने कर दिया, सूर्य धन उदय।
तो जहाँ पे आ प्लस ई हो जाए या आ प्लस ओ हो जाए, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, गुण संधि होता है। सूर्य धन उदय, आ धन उ आ रहा है ना, तो यहाँ पे गुण संधि हो जाएगा। तो पचपन का यहाँ पे ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, शुद्ध वाक्य छांटना है, जल्दबाजी में मत करना, आराम से करना। मैंने कपड़े पहनने हैं, ये आपका अशुद्ध है। मुझे कपड़े पहनने हैं, मेरे को कपड़े पहनने हैं, अशुद्ध है। मुझे कपड़े पहनना है, तो ये दोनों में से बताइए कौन सा शुद्ध है। छप्पन का जवाब दीजिए, छप्पन का। तो मुझे कपड़े पहनने हैं, ऑप्शन बी वाला आपका शुद्ध वाक्य है। चारा फेंकना मुहावरे का अर्थ क्या है, बताइए चारा फेंकना मुहावरे का अर्थ क्या है। तो चारा फेंकना मुहावरे का अर्थ होता है प्रलोभन देना। क्या होता है, प्रलोभन देना होता है। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वे सज्जन पुरुष कौन है, वाक्य में अनावश्यक शब्द है कौन सा, सज्जन है या पुरुष है या वे हैं या हैं, बताएंगे सब लोग भाई। अट्ठावन का जवाब दीजिए। तो यहाँ पे देखिए जो आपका पुरुष शब्द है ये आपका अनावश्यक है, ठीक है ना। तो अट्ठावन का यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो आपका जो सज्जन है ऑलरेडी यहाँ पे आपका जन पुरुषवाची पहले से ही है, तो यहाँ पे बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है, 59 का जवाब दीजिए, फटाफट आंसर करेंगे भाई। और वीडियो को लाइक करो, फटाफट वीडियो को लाइक करो, बहुत ही कम लाइक है, लाइक की संख्या। तो ये निराला जी की है, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है, निराला जी। विद्युत आपूर्ति में बार बार आने वाली बाधा को दूर करने के लिए किस प्रकार का पत्र लिखा जाएगा, साठ का जवाब दीजिए सब लोग। विद्युत आपूर्ति में बार बार आने वाली बाधा को दूर करने के लिए किस प्रकार का पत्र लिखा जाएगा, शिकायती पत्र लिखा जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से निबंधकार के रूप में कौन चर्चित रहा है, इनमें से निबंधकार के रूप में कौन चर्चित रहा है, 61 का जवाब दीजिए। तो निबंधकार के रूप में इसमें जो चर्चित रहे हैं वो रहे हैं विद्या निवास मिश्र। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, यहाँ पे आपको जो है सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। जैसे यहाँ पे अनुच्छेद शब्द लिखा हुआ है, तो डियर आपको बताना है कि अनुच्छेद का शुद्ध शब्द कौन सा है, ये आपको बताना है। फटाफट बताएंगे सब लोग भाई, अनुच्छेद का शुद्ध शब्द कौन सा है। ये तो देखते ही आप लोग बता दिए होंगे कि आपका अशुद्ध है। ये भी देखिए, आप ऐसे करेंगे ना क्वेश्चन तो जल्दी कर पाएंगे और सटीक आंसर होगा, कभी गलत नहीं होगा। ऑप्शन से करा करें हमेशा, जैसे यह गलत काटते हुए चले जाओ, ये आपका <clears throat> ये दोनों आपको सेम दिख रहा है, ठीक है, आपको सेम दिख रहा है तो सी आला आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए हालांकि ये आ-, आयोग के ऊपर डिपेंड करता है कि ए लगाया गया सी, दोनों लगा, बहुत सारे बच्चे जैसे ए लगा दिए तो उनको भी नंबर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और ये ऑप्शन आते भी हैं ऐसे ऑप्शन, दो दो ऑप्शन। ये पूंजीवाद में बताइए, पूंजीवाद में बताइए सभी लोग, छोटा ओ की मात्रा होगी ही नहीं होगी, ये पूंजी हो गया, ये पूंजी हो गया, तो पूंजीवाद आपका तिरसठ का बी वाला सही हो जाएगा। ऐसे किया करो आप लोग। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्दों में प्रयुक्त संधि के प्रकार का चयन कीजिए, उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से जो है चयन करना है आपको। जैसे यहाँ पे कविस्वर, कविस्वर में जो है संधि कौन सी होगी बताइए, कविस्वर में संधि कौन सी होगी? चौंसठ का जवाब दीजिए सब लोग। कविश्वर में संधि कौन सी होगी भाई, फटाफट आंसर देंगे सब लोग। इसका संधि विच्छेद क्या होगा? कवि धन ईश्वर, कवि धन ईश्वर, यानी कि ई प्लस ई निकल के आ रहा है यहाँ पे, ठीक है ना, कवि धन ईश्वर। तो जब स्वरों का मेल हो तो वहाँ पे दीर्घ संधि हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, जहाँ पे जैसे आ प्लस आ हो जाए, ई प्लस ई हो जाए, उ प्लस उ हो जाए, ऋषि प्लस ऋषि हो जाए, तो वहाँ पे दीर्घ स्वर संधि हो जाएगा। समान वर्ण जहाँ पे आए तो वहाँ पे आपका दीर्घ स्वर संधि हो जाएगा, ठीक है ना। और भी एग्जाम्पल मैं बता दे रहा हूँ, जैसे विद्यार्थी, विद्यार्थी का जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो विद्या धन आर्थी, विद्या धन अर्थी, तो आ प्लस आ निकल के आ रहा है, तो इसमें भी कौन सी संधि होगी? दीर्घ संधि होगी। एक एग्जाम्पल और मैं दे रहा हूँ, महेंद्र, क्या है? महेंद्र, इसका संधि विच्छेद जब करेंगे तो मही धन इंद्र, यानी कि बड़ी ई प्लस छोटी ई, तो इसमें भी आपका सेम आ रहा है, समान वर्ण आ रहा है, तो इसमें आपका हो जाएगा। जैसे एक एग्जाम्पल और देता हूँ, लघुर्मी, क्या है? लघुर्मी, तो इसका संधि विच्छेद करेंगे तो लघु धन ऊर्मी, उ प्लस बड़ा उ, तो इसमें भी आपका समान वर्ण निकल के आ रहा है, तो आपका दीर्घ स्वर संधि हो जाएगा। संसार का भाई संधि विच्छेद करिए, संसार का पैंसठ का जवाब दीजिए सब लोग, बहुत ही अच्छे भाई, पैंसठ का जवाब दीजिए सब लोग, फटाफट आंसर देंगे। संधि से बहुत प्रश्न इसमें आज लग गए हैं भाई, चलिए बताएंगे सब लोग, फटाफट आंसर दीजिए। समधन सार क्या होता है इसका संधि विच्छेद? समधन सार, तो पैंसठ का जो आंसर सही होगा यहाँ पे सी वाला, व्यंजन संधि, ठीक है, आसमान शब्द निकल के आ रहा है। नीचे लिखे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। जैसे यहाँ पे चांद है, चंद्रमा है, चंद्र है, चंद।
तत्सम शब्द कौन सा है बताइए सब लोग, तत्सम शब्द का चयन करना है इसमें आपको। चंद्रमा, बहुत सारे लोग जवाब दे रहे हैं चंद्रमा, उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसी प्रकार इसमें बताना है छेद, डंडा, विवाह, सिंह, कौन सा है इसमें? विवाह हो जाएगा। ओके ना, तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित प्रत्येक शब्द के लिए जो है उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से उपयुक्त समास का चयन कीजिए। दशानन, दशानन में समास बताना है आपको, बताइए भाई दशानन में समास कौन सा है? और जो भी लैंग्वेज आपकी अच्छी हो उसी को लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। लैंग्वेज वाली एक स्पेशल वीडियो आई है दोपहर में, उस वीडियो को जाके देख लेना, बहुत सारे लोगों का डाउट था। तो दशानन, दस हैं आनन जिसके, तो यहाँ पे आपका जो समास होगा अड़सठ का जो आपका आंसर सही होगा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ठीक है, चलिए रोग पीड़ित, रोग पीड़ित में समास बताना है। रोग पीड़ित में, रोग पीड़ित यानी कि रोग से पीड़ित, तत्पुरुष समास हो जाएगा। उनहत्तर का यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए का हो गया, खा हो गया, गा हो गया, फा में कौन सा जो है उर्दू से लिया गया है ये आपको बताना है। इनमें से बताना है कि कौन सा उर्दू से लिया गया है। खा वाला लिया गया है, ठीक है, खा जो आपका जो है उर्दू से लिया गया है। जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? आकारांत कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से जो है पा वर्ग का व्यंजन कौन सा नहीं है, बताइए। बहत्तर का जवाब दीजिए, फटाफट आंसर करें भाई सभी लोग, बहुत अच्छे। और पचास में से अगर आपके पच्चीस तीस भी अभी आपके करेक्ट हो रहे हैं, डोंट वेरी, तैयारी आपकी बेहतरीन है और लगे रहें। डेली आपको जो है क्लास देखना है। तो फा तो है ही है भाई, उसके बाद माँ भी है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो है देखिए पा वर्ग का व्यंजन कौन कौन सा होता है, मैं यहाँ पे लिखे दे रहा हूँ। पा होता है और फा होता है, लाइन मैं पूरी लिख देता हूँ सभी का डाउट क्लियर हो जाए। बा होता है और भा होता है, माँ होता है। तो बताइए आप इसमें से कौन सा नहीं है? वा भी नहीं इसमें, ना ही या भी है, तो दोनों आपके नहीं हैं पा वर्ग के व्यंजन, केवल ये दोनों हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन में थोड़ा बनाने में मिस्टेक हो गई है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। चलिए आगे चलें भाई। प्रेमचंद का देहावसान कब हुआ था? प्रेमचंद का, प्रेमचंद जी का जो है देहावसान कब हुआ था?
1936 में हुआ था, 1936। अगला प्रश्न, तुरंग शब्द का अर्थ क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका है कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन। घोड़ा, तुरंग शब्द का क्या अर्थ होता है? घोड़ा होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मक्खन का पर्यायवाची है? मक्खन का। 75 का जवाब दीजिए सब लोग। मक्खन का पर्यायवाची कौन सा है? तो यहाँ पे नवनीत आपका जो है मक्खन का पर्यायवाची है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध विराम का चिन्ह है? विराम चिन्ह से 100% आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले हैं, बताएंगे सब लोग भाई। विराम चिन्ह, फटाफट आंसर दीजिए सब लोग। अर्ध विराम का चिन्ह कौन सा है? अर्ध विराम का चिन्ह, तो अर्ध विराम का चिन्ह आपका ये वाला है, ठीक है, ये ऐसे रहेगा, ये इसमें देख सकते हैं। ओके, ये आपका है। ये किसका है? पूर्ण विराम का है। ये किसका है? प्रश्नवाचक चिन्ह का है, ठीक है। चलिए, हिंदी भाषा की लिपि है, हिंदी भाषा की लिपि है कौन सी लिपि है? देवनागरी। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से किस वाक्य की क्रिया सकर्मक है? बताइए, किस वाक्य की क्रिया जो है सकर्मक है इसमें? इनमें से किस वाक्य की क्रिया सकर्मक है? ये वाला, आकाशवाणी से यह समाचार प्रसारित हुआ, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है भाई? इनमें से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? ये वाला नहीं है, उन्यासी का ए वाला, दिग्भ्रम, ठीक है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, इनमें से कौन सा शब्द शेष तीन से भिन्न है? ये वाला, ये जो है इन तीनों से भिन्न है, संप्रक्त, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इनमें से किस शब्द में अव उपसर्गहीन का अर्थ नहीं देता है? 81 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। इनमें से किस शब्द में अव उपसर्ग हीन का अर्थ नहीं देता? ये वाला अवधान, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। तुम्हारा परीक्षा में प्रथम आना तो ऐसा जैसे ऊंट के मुंह में जीरा, घोड़े की बला तबेले के सिर, अंधे के हाथ बटेर लगना, अंधा क्या जाने वसंत की बहार। 82 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग।
यहाँ पे 82 का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, अंधे के हाथ बटेर लगना। अगला प्रश्न है, विजन वन वल्लभी पर सोती थी सुहाग भरी में अलंकार है कौन सा? इसमें आपका अनुप्रास और मानवीकरण है, ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है बताइए? स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? भरमार, अच्छी भरमार, ठीक है। जब स्त्रीलिंग पुल्लिंग पहचाना हो तो अच्छी अच्छा करके पहचाना करो, ठीक है। तो अच्छी भरमार होती है, तो यहाँ पे आपका स्त्रीलिंग आपका ये है, ठीक है। अगला, इनमें से कौन सा वाक्य अशुद्ध है बताइए? कौन सा वाक्य अशुद्ध है इसमें? चारों वाक्यों को पढ़िए फिर आप लोग बताइए कौन सा वाक्य अशुद्ध है इसमें। पचासी का जवाब दीजिए, फटाफट आंसर दीजिए सब लोग। देखिए इसमें आपका ये सही है, ये सही है, ये सही है। तो यहाँ पे जो पचासी का जो सी वाला आपको दिख रहा है कि दो चार साल बाद ये तो नहीं होंगे लेकिन ये होगा, ये आपका वाक्य अशुद्ध वाक्य है। पचासी का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए इनमें से किस वाक्य में भाववाच्य का प्रयोग हुआ है? भाववाच्य का प्रयोग किसमें हुआ है बताइए फटाफट। सिंपल सा क्वेश्चन है, इस गर्मी में सोया नहीं जाएगा, तो ये आपका भाववाच्य है, ठीक है। चलिए इनमें से किसमें आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? आ उपसर्ग का प्रयोग किसमें हुआ है? ये इसमें हुए अम्लान में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा शब्द प्रत्यय रहित है? प्रत्यय रहित कौन सा है? ये वाला मल यानिल, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या होगा? पुनर्जन्म का, तो पुनर्जन्म का संधि विच्छेद होगा पुनः धन जन्म, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। पितृधन ऋण का संधि विच्छेद क्या होगा? पितृधन ऋण का संधि विच्छेद क्या होगा बताइए सब लोग भाई। नब्बे का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो पितृधन ऋण का, सॉरी पितृ ऋण का जो संधि विच्छेद होगा मैं पहले ही बता दिया हूँ, पितृधन ऋण हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। ये चीज़ें रटी हैं तो माइंड में आ जाती हैं। चलिए यहाँ पे आपको जो है तद्भव शब्द का चयन करना है। तद्भव शब्द कौन सा है? जैसे कान है, नासिका है, कटक है, परीक्षण है, तो इसमें तद्भव शब्द कौन सा है? तो कान होता है, कर्ण आपका तत्सम होता है। चलिए इसमें बताइए कौन सा तद्भव शब्द है?
ये 92 का ए वाला पीड़ा आपका जो है है, ठीक है, तद्भव शब्द। निम्नलिखित विकल्पों में से बेमेल यानी कि असंगत शब्द का चयन करना है। जैसे यहाँ पे समस्या है, जटिलता है, कठिनाई है, खेद है, कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए आपका जो खेद शब्द है ये आपका असंगत है, ठीक है, तीनों में से। इस उसी प्रकार इसमें बताना है कौन सा असंगत है, अलग है। आदि, आदि आपका अलग है इसमें। अगला प्रश्न, कैदी और कोकिला शीर्षक कविता के कवि का नाम क्या है? कैदी और कोकिला शीर्षक कविता के कवि का नाम क्या है? माखनलाल चतुर्वेदी हैं। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है भाई, फटाफट जवाब दीजिए कि महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी है? क्या संज्ञा दी है? बीज वपन काल की संज्ञा दी है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो, सॉरी डी करेक्ट हो जाएगा। अति सूधो स्नेह कुमारग है किसकी पंक्ति है? बताइए किसकी पंक्ति है ये? ये घनानंद की पंक्ति है। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा, आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं? बाबू श्याम सुंदर दास, ठीक है। और one by third negative marking भी है, तो तुक्का आपको ज़्यादा नहीं मारना है, ठीक है। श्वास के आधार पर वर्णों के दो रूप कौन से हैं? 99 का जवाब दीजिए, फटाफट आंसर दीजिए भाई सभी लोग, बहुत अच्छे। तो अल्प प्राण और महाप्राण इसमें हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अल्पप्राण महाप्राण कैसे पहचाना जाता है? 135 और जो है 24, 135 24 का मतलब समझ रहे हो? जैसे का वर्ग की अगर हम बात करें, का वर्ग की, तो का वर्ग में आपका जैसे पहला वर्ग क्या हो जाएगा? का हो जाएगा, एंड तीसरा क्या हो जाएगा का वर्ग का? गा हो जाएगा, और पांचवा क्या हो जाएगा? अंगा। अगर हम चा वर्ग की बात करें, चा वर्ग तो पहला ही हो जाएगा, और तीसरा क्या हो जाएगा इसमें? जा हो जाएगा, और पांचवा क्या हो जाएगा डियर? इया हो जाएगा। तो इसी प्रकार से टा वर्ग में ले लीजिएगा, ता वर्ग में ले लीजिएगा, पा वर्ग में ले लीजिएगा, और साथ ही अंतः व्यंजन यानी कि या, रा, ला, वा, ये सभी आपके अल्प प्राण होते हैं। क्या होते हैं? अल्प प्राण होते हैं। महाप्राण की बात करें तो महाप्राण में दूसरा व्यंजन और चौथा व्यंजन, तो अगर हम का वर्ग की बात करें तो का वर्ग में दूसरा क्या है? खा है, और चौथा क्या है? घा है। उसी प्रकार चा में ले लीजिए, चा में छा हो जाएगा, झा हो जाएगा, और साथ ही आपका उष्म व्यंजन, तो ये तीनों सा आपके ये तीनों सा और हा, ये आपके जो है महाप्राण होते हैं, ठीक है। तो एक सौ पैंतीस चौबीस करके याद रखिएगा। अल्प प्राण से और अल्प प्राण जैसे होता है ना, तो अल्प प्राण आ से अल्प प्राण होता है, आ से अंतःस्थ व्यंजन, तो ये आपका ग्यारह अलावा ये भी हो जाएगा, ऐसे याद कर लीजिएगा। दंतव्य वर्ण कौन सा है? दंतव्य वर्ण किसका उच्चारण दंत से है? लास्ट क्वेश्चन है, ता का उच्चारण स्थान दंत से है। ओके, टा का किससे है? मूर्धन्य से है। चा का किससे है? तालु से है। इसका किससे है? ओष्ठ से है। ओके सो फ्रेंड्स, ये थी आज की जो है हिंदी लैंग्वेज की क्लास। कैसी रही डियर क्लास? कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। और भाई इस बार सरकारी सीट लेनी है हर हाल में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना, ताकि जो भी क्लासेस आएँ उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम से मिलता रहे। Thank you so much. Video को लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलते हैं अगली क्लास पे। Bye bye, take care.